संतलुक का दी अंजील उजस्ताना बाप येशु ने अपने चेलेयानों केया ए असंबब है कि ठोकरा ना आउं परतिकार उस मनुख नू जिस दे राही हो आउंदियां हन इना छोटियां मिच्चों किसे एक दिले जो पाप दा कारण बन्दा है उस दिले ये बहतर हुंदा कि उस दे गले विच चक्कीदा पुड बन के उसनों संभुंदर विच्चुप दिद्दा जन्दा इसले तुसी अपने वाल त्यान देओ जेकर तो हड़ा परा पाप करता है ता उसनों चिलको आते जेकरों पच्चतावा करता है ता उसनों माफ करो जेकरों एक दिन विच्च साथ वार तो हड़े विरुद पाप करता है आते साथ वार तो हड़े कौल बापस आके कहनदा है मैं पच्चतावा हा ता तुसी उसनों जरूर माफ करो रसूला ने प्रभुन आख्या साथा इमान बदा प्रभुने केहा जेकर तो हड़े विच्च राई दे दाने जिनना इमान हुनदा ता तुसी इस शेह तूट दे रुखनों आग सकदे उसनों ए नहीं आख्येगा मेरे लिए पोजन त्यार कर अते जद तक मैं खा पीना लमा तू अपनी कमर कास के मेरी सेवा कर अते बाद विच तू खा पी लमी कि उ उस नोकरदा तनवाद करदा है क्योंकि उसने उस दी आग्यादा पालन किता तुसे भी इससे तरह करो सार्या अग्यावादी पालना कर लेंदे बाद आखो असी ता अयोग जहें नोकर हाँ असी सिरफ अपना फर्ज ही पूरा किता है ये रूशलम नो जान दे समय वो साम्रिया ते गलील दे विचकार दे इलाके थानी जा रहा सी जदो ओ एक पिंड विच दाखल होया ता दास कोड़ी उसनों मिले जिन्ना ने दूर खलो के उच्ची अवाज नाल किया ये शू मालक साड़ी उत्ते देया कर उसने जदो उन्ना नो बेख्या ता किया जाओ अधे आपने आपनो कहिना नो विखाओ जान्दे जान्दे ओ शुद हो गए तद उन्ना विच्चो एक ए वेख के कि ओ चंगा हो गया है उच्ची अवाज नाल खुदा दी वडियाई करदा मोड आया ओ ये शू दा तानबाद करते होये मूँ पर ने उस्दे चरना ते डिक पया ओ एक सामरी सी तद येसु ने कहा कि दसे आदमी शुद नहीं होए फिर बाकी दे नो कित्थे हन कि इस परदेशी तो इलावा कोई होर अजेहा नहीं मिल्या जो खुदा दी वडियाई करद ले मुड आंदा फिर येसु ने उसनो कहा उठ अत्यापने राजा तेरी इमान ने तेनु चंगा किता है इक वारी फरीसियां दे पुच्छन दे कि खुदा दा राज कदू आवेगा उसनी ओनन उत्तर दिता खुदा दा राज उस तरह दे निशाना नाल नहीं आऊँगा जो वेखे जा सकन ना ही लोग कहनगे वेखो ओ इत्ती है जाओ ओत्ती है क्योंकि वेखो खुदा दा राज तो हाड़े विच है फिर उसनी चेल्यानों कहा ओ दिन आ रही हन जिदो तुसी मनुकदे पुत्तर दे दिना विच्छों एक दिन वेखन ले तरसोगे अते नहीं वेखोगे लोग तो हाणों कहनगे वेखो ओत्ती है जावेखो इत्ती है ना जाई हो ओना ने पिच्छे ना लगियो क्योंकि जिस तरह बिजली चमक दी है अते एक पास्यों दूजे पासे तक अकाश नो रोशन कर दी है उसे तरह मनुकदा पुत्तर अपने दिन विच होवेगा पर पहला उसनों बहुत कुछ सहना अते इस पीडी वलों रद कीते जाना जरूरी है जिस तरह नूदे दिना विच होया सी उसे तरह मनुकदे पुत्तर दिना विच भी होवेगा नूदे बेडी विच दाकर होंदे दिन तक लोग खानदे पीढदे व्या करते अटे करांदे रहे तरह आज आया अथे उन्ना सारेन नाश कार दिता लोट दे दिना मिचवे इंज ही होया लोग खानदे पीढदे खरीदे वेच दे रुक लांदे अटे कर्बनांदे रहे पर जिस दिन लोट सदोंग तो बाहर निकर आया ता आकाश तो अग अति गंदक दी वर्खा होई अति उन्ना सार्या नू बर्बाद कार दिता जदो मनुक दा पुत्तर प्रगट होवेगा उस दिन भी इसे तरह होवेगा उस दिन जो कोठी उत्ते होवे अति उस दा समान अंदर कार विच होवे ता ओ उसनू लै जान ले थल्ले ना उत्रे इसे तरह जो खेद विच होवे ओ पिछा ना मुडे लोट दी पत्नी नू सुरख्यत रखन नी कोशिश करता है वो उसनू गुआएगा पर जो कोई अपनी जिन्दगी नू गुआ दिनता है वो उसनू सुरख्यत रखेगा मैं तोहा नू कहता है उस रात एक मंजे ते दो आदमी होनगे एक नू लै लिया जावेगा अति दूजे नू छट दिता ज लोका ने उसनू पुच्छया कित्थे प्रभू उसने उनन किया जित्थे लाश है उत्थे गिर्जा एकटिया होन गिया